गुट मॉर्निंग दोस्तों आज तयारी है दीमताल जाने की और दीमताल में हम बच्चों के लिए कमला देखने जा रहे हैं बच्चे वहां जो है पीटेक करेंगे करने के लिए जा रहे हैं तो आज का टूर होने वाला है दीमताल का और अभी आज नौ बज गए हैं और मैं अभी ब्लॉक्स दूपर रहा हूं नोगजे से जखो दीमताल पहुंचेंगे तो मैं दीमताल भी आप लोंगो जिखाऊंगा और अभी हम तैयारी लगभग कर चुके हैं यहां से निकलने के लिए और मिरते हैं अभी आपको हम पहुंच चुके हैं खटिमा चौरा है हमारा खटिमा चौरा है अभी आपको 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 चौरा है आपको चौरा हमारा जोड़ा हमारा चौरा है बड़ा टिटिकल है, ट्राफिक भी है, व्लॉब भी बनाना है, गाड़ी भी चलाना है, देखिए दोस्तों, और आज का सफर बड़ा लंबा होने वाला है, अभी हमारे दो दोस्त, हमारे लड़के के दोस्त भी आने वाले हैं, उनके पापा है, वो भी हमारे साथ चलेंगे, वो आधे मिन्या वाले हैं, अभी पहुंसने वाले हैं, कंजावाग चोरा, और कंजावाग से जस्त चोरा से त्वास आगे मिलेंगे, उनके दोस्त के पापा और बड़का तोई मिलेंगे, उनको जो है, आज हम चारेंगे, जैसा मैंने पहरे बताया था आपको, स्बाल मैं जो करते हैं, नहीं कहीं है स्फ़तल है इस आप पहरे भी ओस्त आपनेंगे, उनके आपको, कि आपकई जो आपको, है। तो यह देखे भीमताल रोड का रास लगभग लगभग ऐसा ही रहता है पूरी रोड में पूरा देड़ बड़ाक वळा रोड है मेंताल वाला तो और ज्यादा रस रहेगा आज कल कर्मियो में ट्राफिक बहुत पैसेंजर आते हैं आज कल हिंताल कि वादियों का नजा पार रास नजड़ कर दो हलके हलके बादर कुम सा ताल है? साथ ताल यह होगा मेरे खादर नौकुछ यह ताल होगा करें सरु कक्ली विननली हम पहुँच गे भख़हन ताल करक दो क्या है तो कि यहां पर कोई रूम भाद को अबलेवन नहीं है तो ने ज़र करने किस्व करने किरे। ना हुई जायागा तो कि देखते हैं नहीं तो फिर इजी या हॉस्टल तो भड़े हुए हैं कोई मिल नहीं रहा है रूम बड़ा मुस्किल है पच्चों को पड़ा दाल का क्लाइमेट तो पुसंदर देखिए पड़ा लेने के लिए हम अमरा उन रहे हैं पच्चे तो आगे निकल चुके हैं मैं प अधियों मैं घूम रहे हैं अब मिलेगा कमरा और कभ वापिस जाएंगे बहुत महँगे कमरे हैं यहां पर कॉलेज कि अधीक कॉलेज हैं यहां पर और जो है काफी महँगे कमरे है अभी अधि चाल देना सीधी खड़ी चड़ाई और साथ में वोकिंग और यह किस रोड में गए मुझे भी पता नहीं मैं खुल बचक गया हूँ इनको मैं कॉल करता हूँ इस वाली रोड पे गए है यह देखिए इन दाल का सुंदर लोकेशन सुंदर लोकेशन है आपको मैं पिकता हूँ पहाडियों में बसा हुआ इसमें से खुसबू है आहा है सॉलिट इस देखिए यह भीमताल में आपको दिखा रहा हूँ आपको दिखा रहा हूँ अस दो फूल का नजारा नहीं आपको डूंड़ते डूंड़ते चार बच गए अभी तक कम्रा मिला नहीं तो सोचा क्यों ना हलकी सी पेट की जा तर ली जाए अभी हम पॉंस रहे हैं रेस्टोम और यहां पर खाना ओडर हो चुका है यह बैठे हैं बच्चे और यह लगे हैं तर दिया खाना ओडर कर दिया पहुंचने वाला थाना कितना पहुंचेगा इस बच्षी मिनट बेट करना पड़ेगा रस्टोम भी नया नया खुला है अभी और खाना नाम से तो नहीं हो रहा है कहीं बैद आप बोलने बड़ा कि आप यहां काहीं दंच करके देखते हैं चार बच चुके हैं अभी तो यह लो शी मुट का होगा नहीं भी आइन होने है पनीर त्राइस नहीं पनीर थाई राइस और दाल में मनाई है इनमें दाल मगी और प्लेम रोटी और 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 कुंसी रोटी मनाई है वही और बटा रोटी अब देखो अभी तलका लग रहा है कीचन में आवा जा रही है कितना देर वेट करना पड़ेगा आव 4 बजगे वट अभी तक कमरा को मिला नहीं अब दच्छू का क्या होगा यो जह आने कहा रहो पेवाई कमरा नहीं बले गा तो बढ़े आए को कोलेज के बार की अगध गर कमरा नहीं बलेगा तो थे पर रखेंगेगे तो महेंगा वाला खरीना पड़ेगा फिर अलबगे करेंगे तिर यहां से खोज में निकलेंगे हम काई की अवस्टल्स कोज कर रहे हैं और जैसे हम दंच कर लेते हैं इसके वाद फिर मिलते हैं आप से अग्तर करते हैं जाएं हमारा पूनर पांच वेचे हैं अब इसके वाद फिर मेंट हो गया है अब चलते हैं इसके वाद फाइनली एक कमरा के पास हम पहुंचे हैं अब यहां देखते हैं क्या है कमरा मिलता है कि ने मिलता आज मुस्किली लगए है इनको कमरा मिलना देखते हैं कहीं हमको दुबारा ना आना पड़ा कमरा लेने के लिए तो गाइस देखिए क्या होता है ते फाइनली हम पहुंच गए भीमटाल मेले में देखिए मैं आपको दिखाता हूं भीमटाल मेला कमरा तो अभी तक मिला नहीं लेकिन हमें मेला मिल गया तो मैं सोचा मेले में ही कोई व्ला एक मकान मालिक घूम रहे हैं तो हम उसको महिले में डोंड रहे हैं और अगर वह मेले काम साहिद हमारा काम सॉल्ट हो जाए देखिए लेले मेले का महाती हो अंदर न जारा है हाँ चीज कहां पर लगी हुए दुकान परदों की दुकान कहीं बैट सीट की दुकान देखिए वीड भड़ाज भी काफी अच्छा खाता रास देखिए मेले में तरह तरह की दुकाने लगी हुई है यह देखिए यह तरह तरह के आर्टिपिसियल आइटम बने हुए देशी उत्पाथ कि दुकान देखिए यह देखिए हमारे यह पहाड में बना हुआ है प्रोड़क्ट पाड़ काई है ना यह देखिए यह कहीं से बना गया जूट से और उसकी च्छाल से बनाया जाता है बहुत मजबूत रस्ती बनती है यह दादाजी प्रॉडक्ट आपका भीका अच्छा भीका इस मेले में कैसा भीका आपका ही लोगों ने पसंद हो किया विका कम है क्यों बड़ा कम था कि कीज वज़े से नहीं भीका है लोग इस चीज को पसंद कम कर रहे हैं, अपने लेचर के साथ उचुड़े हुए नहीं है, प्लास्टिक का एक बहुत बड़ा समाधान है, और प्लास्टिक से अधी सोच बाहर निकली नहीं है, और हमारे पहाड का रोजगार है, पहाड का यह तो 80 रोजगार है, इससे हम बह यह धूला है, यह धूला बना रहे ना, इसको धूला कह लिजए या फिर इसको आप प्लांटर भी कर से इसमें प्लांट भी लगाज़े, बहुत पगड़ी चीज बना रहे हैं, आईए इनका, आपकी नेरिस्ट कहीं दुकान होगी आपकी, मुक्तेशवर में भी है, हमारा यह देखिए, इस से लोगों का रोजगार भी बड़ेगा, गाउं का और पहाड का प्लाइन जो हो रहा है, उसमें भी रोग ठाम होगी, यह देखिए, ओके साथ, थैंक्ट यू, हई ओके स्फाइनली पूरा दिन हमारा आज ञेकार गया, कोई कमला नहीं जाए यह अलिए जलते हैं वापिस घटी माकियो, उसमे जटी आ Divot चलो चलो, जया खाली है वतार इन्को पता नहीं थां सुरिं आप ठड़म हो, कर दो कि कमरा हमको मेडिया है कि पुछी आतार के पास बच्छों को फसंद है अब है अब है अब है अब है अब यहां से आप जलते हैं खटीमा को और आभी आपको हम मिलें यह खटीमा में को पहुंच गए फाइनली कस्ट के साथ अपने घर और काफी आज शंगर्शपॉंड दिन रहा पूरा दिन गोंगते रहे और अभी पहुंच गए हैं अपने घर में और अब देखते हैं हमारे घर में क्या बना है कुछ खाना पिना बना है कि खुद बनाना पड़ेगा देख पहुंच गए हम अपने घर काफी मेहनत की है आज और मेरे ब्लॉब को लाइक करें शेयर करें और जो पहली बार मेरे यूटूब चैनल पाया है वो सब्क्राइब करें और कमेंट्स करें थैंक्यू गाइज